हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं दिनेश कुमार आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Bundelkhand wifi study में। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं aayat से संबंधित प्रश्न। aayat से संबंधित जितने भी प्रश्न बन सकते हैं हम उन सभी प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। दो पार्ट में पूरा aayat खत्म हो जाएगा। तो सबसे पहली बात आपको ये पता होना चाहिए कि aayat हम कहते किसे हैं, aayat के बारे में आपको पता होना चाहिए। तो सबसे पहली बात हम aayat के बारे में कुछ जान लेते हैं। तो aayat क्या होता है कि चार भुजाओं से घिरी हुई आकृति होती है, जिसमें क्या होता है कि सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। यानी कि ये भुजा इस भुजा के बराबर होती है और ये भुजा इस भुजा के बराबर होती है और प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है। और इसके जो विकर्ण होते हैं, इसके जो विकर्ण होते हैं aayat के, वो एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं। क्या करते हैं? समद्विभाजित करते हैं, यानी कि समान दो खंडों में विभाजित करते हैं और दोनों विकर्ण बराबर होते हैं। आप इतनी चीज़ें aayat में याद रखेंगे कि सम्मुख भुजाएं बराबर होती हैं, प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है, दोनों विकर्ण बराबर होते हैं और विकर्ण एक दूसरे को समद्विभाजित करते हैं, यानी ये खंड इस खंड के बराबर है, ये खंड इस खंड के बराबर है और ये दो दोनों विकर्ण बराबर थे, यानी सभी खंड बराबर हो जाते हैं। तो ये होता है हमारा aayat. aayat के बारे में आप इतना याद रखेंगे। अब यदि हमें aayat का क्षेत्रफल निकालना हो, aayat का क्षेत्रफल, aayat में हम इसे क्या कहते हैं? लंबाई कहते हैं और इसे क्या कहा जाता है? चौड़ाई कहा जाता है। जो छोटी भुजा होगी उसे चौड़ाई, जो बड़ी भुजा होगी उसे लंबाई। तो क्षेत्रफल इसका क्या होता है? लंबाई गुणे चौड़ाई। लंबाई गुणे चौड़ाई होता है इसका क्षेत्रफल, क्योंकि मैंने आपको क्षेत्रफल की परिभाषा बताई थी, दो आयामों के गुणनफल को क्षेत्रफल कहते हैं। अब यदि यार हमें इसका परिमाप निकालना हो, परिमाप निकालना हो तब हम क्या करेंगे? परिमाप मैंने क्या बताया था कि बाहरी भुजाओं का योगफल हमारा परिमाप होता है। किसी भी आकृति का यदि यार हमें परिमाप निकालना है तो हम सभी बाहरी भुजाओं को जोड़ देंगे। तो क्या होगा, लंबाई जो है दो बार आई है तो हम लंबाई को क्या करेंगे, दो बार जोड़ेंगे, प्लस चौड़ाई हमारी दो बार आई है तो हम चौड़ाई को भी दो बार जोड़ेंगे, तो टोटल कितना निकल के आएगा, टू हमने बाहर निकाल लिया, और लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई प्लस चौड़ाई, ये हमारा आ जाएगा आयत का परिमाप। तो आयत का परिमाप इस तरह से निकाला जाता है, टू ब्रैकेट के अंदर लंबाई प्लस चौड़ाई। अब यदि यार हमें आयत का विकर्ण निकालना हो, जैसे मान लो मैं एक आयत बना लेता हूँ, ये जैसे मान लो ये आयत है और हमें इसका विकर्ण निकालना हो, जैसे ये मैं एक भुजा खींच दूँ, मान लो ये ए बी सी डी इस तरह से एक आयत है और विकर्ण हमें ए सी निकालना हो, तब हम क्या करेंगे, प्रत्येक कोण 90 डिग्री का होता है, मैंने बताया था, तो हम इतना त्रिभुज ले लेते हैं, केवल A B C, A B C त्रिभुज ले लेते हैं। तो इसमें पाइथागोरस प्रमेय के आधार पर क्या होता है, जैसे ए सी क्या है, विकर्ण, यानी ए सी का स्क्वायर किसके बराबर होगा, बी सी का, ए बी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर के बराबर होगा, ये होगा। तो ये क्या है हमारा विकर्ण, तो यानी विकर्ण का स्क्वायर बराबर हमारा क्या होगा, ये हमारी क्या है लंबाई, यानी लंबाई का स्क्वायर होगा प्लस ये क्या है हमारी चौड़ाई, चौड़ाई का स्क्वायर होगा, चौड़ाई का स्क्वायर होगा। अब विकर्ण हमें निकालना है तो वर्ग को हम उस तरफ ले जाएंगे, यानी विकर्ण हमारा क्या आएगा, अंडर रूट, जब स्क्वायर इधर आएगा रूट लग जाएगा, अंडर रूट लंबाई, लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, ये हमारा हो जाएगा विकर्ण। इस तरह से हम विकर्ण निकालते हैं, ठीक है। अब अगले सवाल हल करते हैं, देखते हैं किस तरह के सवाल आते हैं आयत में। हमारे आयत में सवाल आते हैं, जैसे पहला नंबर सवाल क्या दिए हैं, एक आयताकार मैदान की लंबाई 20 मीटर तथा चौड़ाई 15 मीटर है, मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो इतने सिंपल सवाल भी पेपर में पूछे जाते हैं। जितने भी प्रकार के सवाल बन सकते हैं मैं सारे सवालों को हल कराऊंगा, निम्न लेवल से लेके उच्च लेवल तक। तो हमें क्या निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है। और क्षेत्रफल बराबर मैंने क्या बताया था, होता है क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई। तो हम क्या करेंगे, लंबाई गुणे चौड़ाई कर देंगे, लंबाई गुणे चौड़ाई करेंगे। लंबाई हमारी 20 मीटर दी है, चौड़ाई हमारी 15 मीटर दी है, गुणा कराएंगे 15 दूना 30, यानी 300 वर्ग मीटर। 300 वर्ग मीटर हमारा क्या निकल के आएगा, आयताकार मैदान का क्षेत्रफल निकल के आएगा। तो इस तरह के सवाल भी पूछे जाते हैं। अगला सवाल देखते हैं, किसी आयता आयत की लंबाई 15 मीटर तथा चौड़ाई 10 मीटर है, आयत का परिमाप कितना होगा। तो परिमाप बराबर मैंने आपको क्या बताया, परिमाप बराबर क्या होता है, टू लंबाई प्लस चौड़ाई, लंबाई प्लस चौड़ाई, ये होता है आयत का परिमाप। तो हम रख देते हैं टू, लंबाई हमारी कितनी दी है पंद्रह मीटर, चौड़ाई हमारी कितनी दी है दस मीटर, पंद्रह दस पच्चीस हुआ, पच्चीस का गुणा दो में कराएंगे तो कितना आएगा पचास मीटर, यानी हमारा परिमाप कितना आया पचास मीटर हमारा परिमाप होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या दिए है, एक आयताकार प्लाट की लंबाई, एक आयताकार प्लाट की लंबाई बारह मीटर तथा चौड़ाई पाँच मीटर है, प्लाट का विकर्ण ज्ञात कीजिए। तो देखिए विकर्ण बराबर मैंने क्या बताया था, अंडर रूट लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, यही बताया था मैंने। जैसे मान लो ये आयताकार प्लाट है जिसकी लंबाई मान लो बारह मीटर है और चौड़ाई मान लो पाँच मीटर है और हमें विकर्ण निकालना है। तो विकर्ण बराबर मैंने क्या बताया अभी आपको, विकर्ण बराबर होता है लंबाई का स्क्वायर प्लस चौड़ाई का स्क्वायर, वो भी अंडर रूट के अंदर, यही मैंने बताया था आपको। तो कर देंगे हम, तो अंडर रूट बारह का स्क्वायर कर देंगे प्लस पाँच का स्क्वायर कर देंगे। बारह के स्क्वायर करने पर कितना आएगा, बारह के स्क्वायर हमने किया तो एक सौ चौवालीस आया, पाँच के स्क्वायर किया पच्चीस आया, यानी अंडर रूट एक सौ उनहत्तर आया। और ये अंडर रूट एक सौ उनहत्तर कितना होता है तेरह के बराबर, यानी तेरह मीटर हमारा क्या आ जाएगा, विकर्ण निकल के आ जाएगा। तो इस तरह के सवाल आते हैं, बिल्कुल सिंपल सवाल मैंने करा दिए। यदि क्षेत्रफल से संबंधित सवाल आता है, परिमाप से आता है या विकर्ण से आता है। अब थोड़े और उच्च लेवल के सवाल देखते हैं और अगले पार्ट में सभी प्रकार के सवाल मिल जाएंगे जो भी पेपर में पूछे जा सकते हैं, कठिन से कठिन सारे सवाल मिल जाएंगे आपको। जैसे ये सवाल दिए चौथा नंबर, किसी आयत की दो संलग्न भुजाएं चार अनुपात तीन के अनुपात में हैं, यदि उसका क्षेत्रफल एक सौ बानवे मीटर स्क्वायर है तो उसका परिमाप होगा। तो सबसे पहली बात हमारा क्या दिए, भुजाओं का अनुपात दिए। तो हम मान लेते हैं कि माना हमारी क्या है, जो भुजाएं हैं, माना भुजाएं, मान लिया हमने भुजाएं कि हमारा अनुपात दिए है चार और तीन का, तो हमारी भुजाएं कितनी हो गई, मान लो हमने मान लिया कि फोर एक्स तथा थ्री एक्स। जब भी अनुपात में भुजाएं दिए हों तो आपको क्या करना है, उनके साथ में एक चर पद लगा देना है, तो वो पूरी पूरी भुजाएं बन जाएंगी। तो हमने मान ली कि ये हमारी क्या है, भुजाएं फोर एक्स और थ्री एक्स। फोर एक्स हमारी लंबाई हो जाएगी, थ्री एक्स हमारी चौड़ाई हो जाएगी। अब हम क्या करते हैं, हमारा दिए क्षेत्रफल, क्षेत्रफल बराबर क्या होता है हमारा, क्षेत्रफल बराबर होता है लंबाई गुणे चौड़ाई, लंबाई गुणे चौड़ाई होता है। तो हमारा क्षेत्रफल दिए एक सौ बानवे, लंबाई हमारी दी है फोर एक्स और चौड़ाई हमारी दी है थ्री एक्स, तो ये टोटल कितना हुआ बारह एक्स स्क्वायर, और ये कितना दिए एक सौ बानवे। <clears throat> जब हम एक्स स्क्वायर निकालेंगे, बारह का भाग देंगे, बारह एकम बारह आया, बचा कितना यहाँ पर सात, बारह छंग बहत्तर होता है, यानी हमारी एक्स बराबर कितनी आएगी, फोर निकल के आएगी। एक्स स्क्वायर सोलह है तो एक्स बराबर फोर निकल के आएगी। और हमारी लंबाई क्या हो जाएगी अब, तो लंबाई हमारी हो जाएगी चार चौको सोलह और चौड़ाई हमारी कितनी हो जाएगी चार तीन बारह, बारह और सोलह हमारी लंबाई और चौड़ाई निकाल आई। तो हमें निकालना क्या है, परिमाप। तो परिमाप हमें निकालना है, तो परिमाप होता क्या है, माप डायरेक्ट कर रहा हूँ, टू लंबाई प्लस चौड़ाई, टू लंबाई प्लस चौड़ाई होता है। तो ये कितना हुआ, हमने जोड़ा तो ये निकला कितना, अट्ठाईस, अट्ठाईस दूना छप्पन, यानी कि हमारा छप्पन मीटर क्या निकल के आएगा, परिमाप निकल के आएगा। तो इस तरह के सवाल भी पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव क्या दी है। क्वेश्चन नंबर फाइव दी है, किसी एक आयताकार मैदान की एक भुजा पाँच मीटर तथा इसके विकर्ण की लंबाई तेरह मीटर है, मैदान का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब देखिए मैंने एक aayat बनाया, aayat बनाया, aayat में जो चीज़ दी है आप वो चीज़ दर्शा दीजिए। क्या दिए है, विकर्ण दिए तेरह मीटर, विकर्ण तेरह मीटर दिए है और एक भुजा है पाँच मीटर। हमने एक भुजा पाँच मीटर मान ली, हमें निकालना है दूसरी भुजा। तो दूसरी भुजा सबसे पहले हम निकालेंगे पाइथागोरस प्रमेय से। पाइथागोरस प्रमेय से निकालेंगे तो क्या होता है, कर्ण का स्क्वायर यानी तेरह का स्क्वायर बराबर, ये मान लेते हैं हमारी कि एक्स से मान लो, ये हमारी एक्स है, तो क्या होगा एक्स का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर हमने किया, तो ये कितना हुआ एक सौ उनहत्तर बराबर एक्स स्क्वायर प्लस पाँच के स्क्वायर पच्चीस होता है, पच्चीस घटा दिया तो एक्स स्क्वायर बराबर हमारा कितना निकल के आएगा एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस एक्स स्क्वायर बराबर निकल के आया तो एक्स हमारा कितना होगा बारह, बारह निकल के आया हमारा एक्स का मान। अब हमारी क्या आ गई, लंबाई हमारी आ गई बारह मीटर, बारह मीटर हमारी लंबाई आ गई, चौड़ाई हमारी दिए हुए है पाँच मीटर। अब हम निकालेंगे क्षेत्रफल, तो क्षेत्रफल बराबर क्या होता है, लंबाई गुणे चौड़ाई दी है पाँच, तो बारह गुणे पाँच कर देंगे, बारह पंच साठ वर्ग मीटर, साठ वर्ग मीटर हमारा क्या निकल के आ जाएगा, क्षेत्रफल निकल के आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या दी है। क्वेश्चन नंबर सिक्स दी है, एक आयताकार प्लाट जो कि अस्सी गुणे पचास मीटर आकार का है को घेरा बंद किया जाना है। यदि घेरे के खंभे को पाँच मीटर की दूरी पर रखा जाए तो ऐसे कितने खंभे आवश्यक होंगे। तो देखना इस तरह के सवालों को निकालने के लिए क्या करना है, जैसे मान लो हमारा कोई एक आयताकार प्लाट है, हमने मान लिया एक ये आयताकार प्लाट है कितना अस्सी बाई पचास का, यानी अस्सी मीटर लंबा और पचास मीटर चौड़ा, अस्सी मीटर लंबा और पचास मीटर चौड़ा प्लाट है। अब हमें इसमें क्या करना है, घेराबंदी करना है और खंभे पाँच मीटर की दूरी पर लगे, यानी कि एक खंभा यहाँ पर लगा है मान लो, तो दूसरा खंभा कहाँ पर लगा होगा, यहाँ पर पाँच मीटर की दूरी पर, फिर पाँच मीटर की दूरी पर, फिर पाँच मीटर की दूरी पर, इस तरह से खंभे लगे होंगे।
तो पूरे में हमें खंभे लगाना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, पूरी लंबाई निकालना पड़ेगा। और पूरी लंबाई निकालने के बाद में दो खंभों के बीच की दूरी का भाग दे देंगे तो हमें क्या निकल के आएगा, खंभों की संख्या निकल आएगा। तो खंभों की संख्या क्या होगी हमारी, खंभों की संख्या, खंभों की संख्या बराबर टोटल लंबाई यानी परिमाप, यानी परिमाप, परिमाप बटे और दो खंभों के बीच की दूरी, दो खंभों के बीच की दूरी, ये हमारी होगी खंभों की संख्या हो जाएगी हमारी। अब हमें निकालना पड़ेगा परिमाप। तो सबसे पहली बात हम परिमाप निकाल लेते हैं। तो परिमाप हमारा क्या होता है, टू लंबाई प्लस चौड़ाई, टू लंबाई प्लस चौड़ाई। तो ये कितना हुआ, आठ पाँच तेरह, तेरह दूना छब्बीस, दो सौ साठ मीटर। दो सौ साठ मीटर हमारा क्या हुआ, परिमाप हुआ। अब हमें निकालना क्या है, खंभों की संख्या। तो परिमाप हमारा दो सौ साठ है और खंभों के बीच की दूरी कितनी है, फाइव है। तो हमने एक भाग दे दिया, कितना आया, पचम पच्चीस, पाँच दूना दस, यानी कि हमें बावन खंभों की ज़रूरत पड़ेगी। तो इस तरह के सवाल पेपर में पूछे जाते हैं, तो आप इन सवालों को इस तरह से हल करेंगे। और जो भी सवाल बन सकते हैं वो अन्य प्रकार के सवाल सारे अगले पार्ट में देखेंगे। आप ए, मतलब aayat से संबंधित आपको किसी प्रकार के सवालों में दिक्कत नहीं पड़ेगी, मैं सारे प्रकार के सवाल आपको हल करा दूंगा। तो चलिए अब मिलेंगे अगले पार्ट में, तब तक के लिए नमस्कार।